नमस्कार, Prakhar GS के इस वीडियो सेशन में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो सेशन के माध्यम से हम लोग perfection ias द्वारा 68th BPSC के लिए जो टेस्ट सीरीज चल रहा है उसका टेस्ट नंबर 2 का हम लोग डिस्कशन आज इस वीडियो सेशन के माध्यम से करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। पहला क्वेश्चन है, मद्रास में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिवास के स्थान को किस नाम से जाना जाता था? तो इसका सही आंसर होगा Fort Saint George. Francis Day ने वर्ष सोलह सौ उनचालीस में वर्ष सोलह सौ उनचालीस में चंद्रगिरी के राजा से मद्रास को पट्टे पर ले लिया था, जहां उसने एक कोठी बनवाई थी जिसे फोर्ट सेंट जॉर्ज नाम दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस गुजराती व्यापारी ने वास्को डी गामा को कालीकट तट पर मार्गदर्शन किया था? तो इसका सही उत्तर होगा अब्दुल मजीद। अब्दुल मजीद ने चौदह सौ अंठानवे में जब वास्को डी गामा भारत के कालीकट तट पर पहुंचा था तब उसका मार्गदर्शन किया था। उस समय कालीकट का जो शासक था उसका नाम था जमोरिन। उसने वास्को डी गामा का स्वागत भी किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शहर को अंग्रेजों ने भारत का सरताज कहा? तो इसका सही उत्तर होगा बम्बई को। अंग्रेजों ने बम्बई को भारत का सरताज कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्रह सौ चौंसठ के बक्सर के युद्ध में ईस्ट इंडिया कंपनी के विरुद्ध किन शासकों का गठजोड़ हुआ था? तो इसका सही उत्तर होगा बी, मीर कासिम, सिराजुद्दौला और शाह आलम द्वितीय। इन तीनों शासकों की सेनाओं ने संयुक्त रूप से ईस्ट इंडिया कंपनी के विरुद्ध में युद्ध युद्ध लड़ा था, जो सत्रह सौ तिरसठ में हुआ था। सत्रह सौ तिरसठ में मीर कासिम को बंगाल के नवाब के पद से हटा दिया गया था। तब वह भागकर अवध गया, जहां उस जहां उसने अवध के नवाब सुजादू शुजाउद्दौला, मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय के साथ समझौता किया और बाईस अक्टूबर बाईस अक्टूबर सत्रह सौ चौंसठ को इन तीनों की सम्मिलित सेना ने अंग्रेजों से युद्ध किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यांडूब की संधि किसके बीच हुई थी? तो यांडूब की संधि हुई थी ब्रिटेन तथा बर्मा के बीच में। ब्रिटेन तथा बर्मा के बीच में यांडूब की संधि हुई थी अठारह सौ छब्बीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मराठा ने अंग्रेजों के साथ सूरत की संधि की थी? किस मराठा ने अंग्रेजों के साथ सूरत की संधि की थी? तो इसका सही उत्तर होगा रघुनाथ राव। रघुनाथ राव ने अंग्रेजों के साथ सूरत की संधि की थी 1775 में। 1775 ईस्वी में रघुनाथ राव ने अंग्रेजों के साथ सूरत की संधि की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंग्रेजों ने भारत पर रूसियों के आक्रमण के भय से किस राज्य का अधिग्रहण किया? तो इसका सही उत्तर होगा, अंग्रेजों ने भारत पर रूसियों के आक्रमण के भय से सिंध का अधिकरण किया, सिंध का अधिग्रहण किया था, इसलिए सिंध इस ऑप्शन में कहीं नहीं है, तो इसका सही आंसर होगा ई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भू राजस्व में रैयतबारी परि रैयतबारी प्रयोग का प्रारंभ किसके द्वारा किया गया? तो इसका सही उत्तर होगा अलेक्जेंडर रीड। इसका सही उत्तर होगा अलेक्जेंडर रीड। रैयतवारी व्यवस्था का जन्मदाता थॉमस मुनरो और कैप्टन रीड को माना जाता है। Thomas Munro, captain Alexander Read को माना जाता है रैयतबारी रैयतबारी व्यवस्था का जन्मदाता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस आयोग ने धन के निर्गमन के मुद्दे पर दादा भाई नौरोजी से प्रश्न किया था? तो इसका सही उत्तर होगा वेल्वी समिति। वेल्वी समिति ने धन के निर्गमन के मुद्दे पर दादा भाई नौरोजी से बहस किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके बारे में यह माना गया है कि वह अठारह में ब्रिटिश के विरुद्ध षड्यंत्रकारी सन्यासियों और फकीरों का नेता था? तो इसका सही उत्तर होगा नाना साहब। नाना साहब अठारह की क्रांति में नाना साहब को षड्यंत्रकारी सन्यासियों और फकीरी फकीरों का नेता माना गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अखिल भारतीय किसान सभा जिसकी बैठक विजयवाड़ा में हुई थी, उसका निर्वाचित अध्यक्ष कौन था? तो इसका सही उत्तर होगा सहजानंद सरस्वती। अखिल भारतीय किसान सभा का पहला अधिवेशन, अखिल भारतीय किसान सभा का पहला अधिवेशन हुआ था 1936 में लखनऊ में। तब सहजानंद सरस्वती इसके अध्यक्ष चुने गए थे और प्रोफेसर एन जी रंगा महासचिव नियुक्त हुए थे। 1944 में विजयवाड़ा में जो अखिल भारतीय किसान सभा का आठवां सम्मेलन हुआ था, उसके अध्यक्ष स्वामी सहजानंद सरस्वती थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 4 फरवरी 1928, 4 फरवरी 1928 को किसने बारदोली सत्याग्रह आरंभ किया? 1928 में सरदार वल्लभ भाई पटेल के नेतृत्व में बारदोली में बारदोली सत्याग्रह प्रारंभ किया गया था, जिसमें बारदोली की महिलाओं ने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीनबंधु मित्र ने अपना नाटक नील दर्पण किस विषय वस्तु से किस विषय वस्तु के संदर्भ में लिखा है? तो इसका सही उत्तर होगा नील दर्पण विषय नील दर्पण पुस्तक का विषय वस्तु है नील उत्पादक किसानों का उत्पीड़न। इसी विषय के संदर्भ में दीनबंधु मित्र ने अपने पुस्तक नील दर्पण में लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस जनजातीय विद्रोह के संदर्भ में यह कहा जाता है कि इस विद्रोह को पेशवा बाजीराव द्वितीय तथा उनके प्रतिनिधि त्रयम त्रयंबक जी दंगालिया ने प्रोत्साहित किया था? तो इसका सही उत्तर होगा भील विद्रोह। भील विद्रोह 1812 से 19 तक तथा 1825 से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने 1815 में आत्मीय सभा की स्थापना की थी? 1815 में आत्मीय सभा की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही उत्तर होगा राजा राम मोहन राय ने। 1815 में आत्मीय सभा की स्थापना की थी राजा राम मोहन राय ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यंग बंगाल यंग बंगाल आंदोलन का प्रवर्तक निम्नलिखित में से कौन था? तो इसका सही उत्तर होगा Henry Vivian Derozio. Henry Vivian Derozio Young Bengal आंदोलन का प्रवर्तक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय ब्रह्म समाज का संस्थापक कौन था? तो भारतीय ब्रह्म समाज का संस्थापक केशव चंद्र सेन को माना जाता है। ब्रह्म समाज के विचारों को लेकर 1865 में केशव चंद्र सेन और देवेंद्र नाथ टैगोर के बीच विवाद उत्पन्न हो गया था, जिसके फलस्वरूप केशव चंद्र सेन ने मूल ब्रह्म समाज से अलग होकर एक नया संगठन बनाया, भारतीय ब्रह्म समाज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर बलि प्रथा को समाप्त करने के लिए कानून किसके शासनकाल में बनाया गया था? तो इसका सही उत्तर होगा हार्डिंग के शासनकाल में। हार्डिंग के शासनकाल में नरबलि प्रथा को समाप्त करने के लिए कानून बनाया गया था। उपलब्ध ऑप्शन में हार्डिंग का नाम कहीं नहीं है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बनारस में केंद्रीय हिंदू विद्यालय की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो बनारस में केंद्रीय हिंदू विद्यालय की स्थापना की गई थी एनी बेसेंट द्वारा और मदन मोहन मालवीय द्वारा काशी हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश सरकार ने अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में एज ऑफ कंसेंट एक्ट पारित किया, जिसमें विवाह की न्यूनतम आयु का निर्धारण किया गया। इस कानून का किस राष्ट्रवादी ने विरोध किया था? तो इसका सही उत्तर होगा बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक ने एज ऑफ कंसेंट एक्ट का विरोध किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाराणसी में प्रथम संस्कृत कॉलेज की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही उत्तर होगा जोनाथन डंकन ने। वाराणसी में प्रथम संस्कृत कॉलेज की स्थापना की थी जोनाथन डंकन ने सत्रह सौ इक्यानवे में।
सत्रह सौ इक्यानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ छियासठ में दादा भाई नौरोजी द्वारा लंदन में निम्नलिखित में से कौन से संघ की स्थापना की गई थी? तो इसका सही उत्तर होगा द ईस्ट इंडिया एसोसिएशन. अठारह सौ छियासठ में लंदन में दादा भाई नौरोजी द्वारा ईस्ट इंडिया एसोसिएशन की स्थापना की गई थी, जिसका उद्देश्य था ब्रिटिश जनता तथा संसद को भारतीय विषयों से अवगत कराना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का गठन होने के तुरंत बाद ब्रिटिश राष्ट्रवादियों के प्रति संशयालु हो गए। निम्नलिखित में से किसने कहा कि कांग्रेस केवल वर्ग सूक्ष्म जनसंख्या का ही प्रतिनिधित्व करती है? तो इसका सही उत्तर होगा लॉर्ड डफरिन। अठारह सौ पचासी में जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी तब डफरिन भारत का वायसराय था और उसने कहा था वह जनता के उस वर्ग का प्रतिनिधित्व करती है जिसकी जनसंख्या सूक्ष्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राजनेता ने परंपरागत धार्मिक उत्थान का उपयोग राष्ट्रवादी विचारों के प्रचार प्रसार के लिए किया था? तो इसका सही उत्तर होगा बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक ने अठारह सौ तिरानवे में अठारह सौ तिरानवे में उन्होंने एक परंपरागत धार्मिक उत्सव जिसे गणपति उत्सव के रूप में जाना जाता है, इसका प्रयोग किया था राष्ट्रवादी विचारों का प्रचार प्रसार करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वदेशी आंदोलन की किन जगहों पर तीव्र प्रतिक्रिया हुई थी? 1905 में 1905 में जब बंगाल विभाजन हुआ था इसके विरुद्ध इसके विरुद्ध में स्वदेशी आंदोलन का आगाज हुआ था 7 अगस्त 1905 को। 7 अगस्त 1905 को स्वदेशी आंदोलन प्रारंभ हुआ था। इसकी तीव्र प्रतिक्रिया बंगाल में तो हुई ही थी, इसके साथ साथ पूना, बंबई, पंजाब, दिल्ली और मद्रास में भी इसकी तीव्र प्रतिक्रिया हुई थी। अतः इसका आंसर होगा ई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश सरकार द्वारा बंगाल के विभाजन को किस वर्ष रद्द कर दिया गया? तो इसका सही उत्तर होगा 1911 में। 1911 में बंगाल विभाजन को रद्द कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अखिल भारतीय मुस्लिम लीग के संस्थापक सदस्यों में शामिल थे, चार नाम दिया गया है, आगा खां, नवाब सलीमुल्लाह, नवाब मोहसिन उल मुल्क और सैयद अहमद खां। इनमें से कौन मुस्लिम लीग के संस्थापक सदस्यों में शामिल थे? तो इसका सही उत्तर होगा मुस्लिम लीग के संस्थापक सदस्यों में शामिल थे आगा खां, नवाब सलीमुल्लाह व नवाब मोहसिन उल मुल्क, इसलिए इसका सही उत्तर होगा ई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अखिल बंगाल सविनय अवज्ञा परिषद का गठन निम्नलिखित में से किसने किया था? सही उत्तर होगा J M Sen Gupta. Next question है, क्रांतिकारी आतंकवाद की पैरवी करने वाले प्रमुख समाचार पत्र संध्या और युगांतर कहाँ से प्रकाशित होते थे? तो इसका सही उत्तर होगा बंगाल से। क्रांतिकारियों की पैरवी करने वाले, क्रांतिकारियों की पैरवी करने वाले प्रमुख समाचार पत्र संध्या और युगांतर का प्रकाशन होता था बंगाल से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण अफ्रीका में संघर्ष के दौरान महात्मा गांधी द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा समाचार पत्र शुरू किया गया था? सही उत्तर होगा इंडियन ओपिनियन। दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी द्वारा इंडियन ओपिनियन नामक समाचार पत्र शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राष्ट्रवादी नेता ने सर्वप्रथम इस तथ्य को पहचाना कि राष्ट्रीय आंदोलन में निम्न मध्य वर्ग, किसान, मजदूर और दस्तकार महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं? तो इसका सही उत्तर होगा डी, बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक ने सर्वप्रथम पहचान किया था कि राष्ट्रीय आंदोलन में निम्न मध्य वर्ग, किसान, मजदूर और दस्तकार महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने वांछित उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए भूख हड़ताल की अपनी पद्धति का सर्वप्रथम प्रयोग कहाँ और कब किया था? तो इसका सही उत्तर होगा सी, अहमदाबाद। 1918 में अहमदाबाद मिल, मिल हड़ताल, जहां मजदूरों व मिल मालिकों में प्लेग बोनस के मुद्दे को लेकर विवाद छिड़ा था, वहीं पर गांधी जी ने सबसे पहले भूख हड़ताल का प्रयोग किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1919 को जालियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में किस विख्यात व्यक्ति ने ब्रिटिश सरकार द्वारा प्रदान की गई नाइटहुड की उपाधि लौटा दी थी? इसका सही उत्तर होगा रविंद्रनाथ टैगोर ने। रविंद्रनाथ टैगोर ने जालियांवाला बाग नरसंहार के विरोध में ब्रिटिश सरकार द्वारा प्रदान की गई नाइटहुड की उपाधि लौटा दी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस में इनमें से किसने समाजवादी दृष्टिकोण का प्रतिनिधित्व किया था? तो इसका सही उत्तर होगा आचार्य नरेंद्र देव ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिनिक्स बस्ती, फिनिक्स बस्ती का संस्थापक इनमें से कौन था? फिनिक्स बस्ती मतलब फिनिक्स आश्रम। फिनिक्स आश्रम का संस्थापक महात्मा गांधी थे। महात्मा गांधी ने दक्षिण अफ्रीका में फिनिक्स आश्रम का स्थापना किया था, दक्षिण अफ्रीका के डरबन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, घनश्याम दास बिरला, अंबालाल साराभाई, बालचंद हीराचंद में कौन सी बात समान थी? तो इसका सही उत्तर होगा ये सभी भारतीय उद्योगपति थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण भारत के चार भाषाई क्षेत्रों में कौन सा असहयोग आंदोलन से अप्रभावित रहा था? यानी कि वहां पे असहयोग आंदोलन का प्रभाव नहीं पड़ा था। तो इसका सही उत्तर होगा कर्नाटक। कर्नाटक असहयोग आंदोलन से अप्रभावित रहा था, जबकि तमिलनाडु, केरल तथा आंध्र प्रदेश यहाँ पे असहयोग आंदोलन का व्यापक प्रभाव पड़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान निम्नलिखित में से किस रियासत ने कांग्रेस का समर्थन किया था? तो इसका सही उत्तर होगा मैसूर ने। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान मैसूर रियासत ने इसका समर्थन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैबिनेट मिशन प्लान ने भारत के लिए निम्नलिखित में से किस पर विचार किए? कैबिनेट मिशन 29 मार्च 1946 को भारत आया था। 29 मार्च 1946 को कैबिनेट मिशन भारत आया था। कैबिनेट मिशन जब भारत पहुंचा तो उसके द्वारा घोषणा की गई कि ब्रिटिश भारत तथा देशी राज्यों को मिलाकर एक अखिल भारतीय संघ का निर्माण होना चाहिए। तो इसका सही आंसर होगा ए, महासंघ का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान गोलमेज सम्मेलन के रूप में जानी जाने वाली बैठकों की श्रृंखला मुख्यतः किस पर चर्चा के लिए आयोजित की गई थी? इसका सही आंसर होगा स्वतंत्रता को मंजूरी के लिए। गोलमेज सम्मेलनों को भारतीयों की मुख्य मांग स्वतंत्रता का विचार किए जाने हेतु आयोजन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1927 की बटलर कमेटी का उद्देश्य क्या था? सही उत्तर होगा भारत सरकार एवं देशी रियासतों के बीच संबंध सुधारने के लिए 1927 में बटलर आयोग की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा हमारे राष्ट्र ध्वज के डिजाइन से संबंधित है? सही उत्तर होगा पिंगली वेंकैया। पिंगली वेंकैया ने हमारे राष्ट्रध्वज का डिजाइन तैयार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सितंबर उन्नीस सौ उनचालीस में प्रारंभ हुए द्वितीय विश्व युद्ध में कांग्रेस किस शर्त पर अंग्रेजों को सहायता देने को तैयार हो गई थी? तो इसका सही उत्तर होगा युद्ध समाप्ति के बाद भारत को स्वतंत्र कर दिया जाए। कांग्रेस की यह मांग थी कि युद्ध समाप्ति के बाद भारत को स्वतंत्र कर दिया जाए। इसके बदले इसके बदले कांग्रेस उन्नीस सौ उनचालीस में द्वितीय विश्व युद्ध में अंग्रेजों का सहायता देने के लिए तैयार हो गई थी, लेकिन युद्ध समाप्ति के बाद से ब्रिटिश ब्रिटिश सरकार द्वारा इसे स्वीकार नहीं किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिंदू महासभा की स्थापना कब हुई थी? तो हिंदू महासभा की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पंद्रह में मदन मोहन मालवीय द्वारा। मदन मोहन मालवीय द्वारा हिंदू महासभा की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग ने प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस कब मनाया था? तो प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस मनाया गया था 16 अगस्त 1946 को। प्रत्यक्ष कार्रवाई दिवस मनाया गया था 16 अगस्त 1946 ईस्वी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना भारत में हुई थी 1925 में। 1925 में। 1925 ऑप्शन में नहीं है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ई। 1925 में ही भारतीय भारत में कम्युनिस्ट पार्टी के साथ साथ राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की भी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना किसके नेतृत्व में हुई थी? तो इसका सही उत्तर होगा आचार्य नरेंद्र देव एवं जयप्रकाश नारायण के नेतृत्व में कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना हुई थी 1934 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ उनचालीस में सुभाष चंद्र बोस और उनके वामपंथी समर्थकों द्वारा किस संगठन की स्थापना की गई? सही उत्तर होगा फॉरवर्ड ब्लॉक। उन्नीस सौ उनचालीस में फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की गई थी सुभाष चंद्र बोस द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी को किसने इस बात के लिए राजी किया कि नमक सत्याग्रह को पुरुषों तक सीमित न रखा जाए, अर्थात इसमें महिलाएं भी शामिल हों? तो इसका सही उत्तर होगा कमला देवी चट्टोपाध्याय। कमला देवी चट्टोपाध्याय ने गांधी जी को इसके लिए तैयार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान मंजरी सेना और बानर सेना का गठन कब किया गया था? तो यह हुआ था सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान। सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान 1940 में 1940 में इंदिरा गांधी ने बानर सेना का गठन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की मांग औपचारिक रूप से रखी थी? सही उत्तर होगा लाहौर अधिवेशन। लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में, जिसकी अध्यक्षता जवाहरलाल नेहरू ने की थी, इसी अधिवेशन में पूर्ण स्वराज की मांग रखी गई थी और 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नौसेना विद्रोह निम्नलिखित में से किस जहाज से शुरू हुआ था? सही आंसर होगा H M I S Talwar. H M I S Talwar जहाज से नौसेना विद्रोह शुरू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है? तो भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता कहा जाता है option B Charles Charles Metcalfe. Next question है, भवानी मंदिर की रचना की गई। भवानी मंदिर की रचना की गई अरविंद घोष द्वारा। भवानी मंदिर एक पुस्तक है जिसकी रचना की गई थी अरविंद घोष द्वारा। प्रशासन में भ्रष्टाचार पर अंकुश अंकुश लगाने तथा कुशलता लाने हेतु किसने प्रशासनिक अधिकारियों के वेतन में अत्यधिक वृद्धि की थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा कि ई, क्योंकि वारेन हेस्टिंग्स और लॉर्ड कॉर्नवालिस, इन दोनों ने ही प्रशासन में भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाने तथा कुशलता लाने के लिए प्रशासनिक अधिकारियों के वेतन में वृद्धि की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय परिसीमन समिति का गठन किसके समय किया गया था? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा लॉर्ड विलिंगटन। लॉर्ड विलिंगटन के समय भारतीय परिसीमन समिति का गठन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय इतिहास के संदर्भ में द्वैत शासन सिद्धांत किसे निर्दिष्ट करता है? सही उत्तर होगा प्रांतों को प्रत्योजित विषयों का दो प्रवर्गों में विभाजन। द्वैत शासन का सिद्धांत प्रत्येक प्रांतीय सरकार की कार्रवाई शाखा को आधिकारिक और लोकप्रिय रूप में जिम्मेदार वर्गों में विभाजन विभाजन को मान्यता देता है। ब्रिटिश भारत के प्रांतों के लिए द्वैत शासन भारत सरकार अधिनियम 1919 के तहत लागू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा बर्मा को भारत से पृथक कर दिया गया, यानी कि अलग कर दिया गया? सही उत्तर होगा भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा भारत को बर्मा से पृथक कर दिया गया। बर्मा का वर्तमान नाम म्यांमार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन 18वीं शताब्दी में अवध राज्य का संस्थापक था? सही उत्तर होगा सादत खां। सादत खां जिसे बुरहान उल मुल्क के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में अंग्रेजी कंपनी की व्यापारिक गतिविधियों का प्रथम केंद्र कौन था? सही उत्तर होगा सूरत। भारत में अंग्रेजों की व्यापारिक गतिविधियों का प्रथम केंद्र था सूरत। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में ब्रिटिश राजनीतिक सत्ता का आरंभ किस युद्ध से माना जाता है? सही उत्तर होगा पलासी के युद्ध से। पलासी के युद्ध से, पलासी का युद्ध सत्रह सौ सत्तावन में हुआ था। पलासी के युद्ध से भारत में ब्रिटिश राजनीतिक सत्ता का प्रारंभ माना जाता है। इस युद्ध में अंग्रेज ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना ने बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला को हरा दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सालाबाई की संधि। सालाबाई की संधि का संबंध किस युद्ध से है? सही उत्तर होगा प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध से। सालाबाई की संधि का संबंध है प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध से। सालाबाई की संधि हुई थी सत्रह सौ बेरासी ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने राज्य विलय का सिद्धांत अर्थात डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स को लागू किया था? सही उत्तर होगा लॉर्ड डलहौजी। लॉर्ड डलहौजी ने डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स अर्थात राज्य विलय का सिद्धांत लागू किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने सत्रह सौ तिरानवे में बंगाल के चिरस्थायी बंदोबस्त की शुरुआत की थी? सही उत्तर होगा लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। कॉर्नवालिस ने सत्रह सौ तिरानवे में बंगाल में चिरस्थायी बंदोबस्त की शुरुआत की थी। जिस नेक्स्ट क्वेश्चन है, 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में भारत किसका एक सबसे बड़ा उत्पादक तथा निर्यातक देश? 19वीं सदी के उत्तरार्ध में भारत कपास, गेहूं, चावल व अफीम का निर्यात करता था, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ई, उपयुक्त में से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत में गवर्नर जनरल कौन था? सही उत्तर हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल था लॉर्ड कैनिंग, यह भारत का पहला वायसराय भी था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का आरंभ कहाँ से हुआ था? सही उत्तर हो जाएगा मेरठ से। मेरठ के बैरकपुर छावनी से। बैरकपुर छावनी से अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह प्रारंभ हुआ था। यह हुआ था 10 मई अठारह सौ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह के विद्रोह के दौरान अंग्रेजों ने सर्वप्रथम किस शहर पर दोबारा कब्जा कर लिया था? सही उत्तर होगा दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थियोसोफिकल सोसाइटी का नेतृत्व किसने किया था? सही उत्तर होगा एनी बेसेंट। एनी बेसेंट ने भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी का नेतृत्व किया था। एनी बेसेंट अठारह सौ तिरानवे में भारत आई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को गैर कानूनी किसने घोषित किया था? सही उत्तर होगा Lord William Bentinck. Lord William Bentinck ने अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा को गैर कानूनी घोषित कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईश्वर चंद्र विद्यासागर द्वारा चलाए गए सामाजिक सुधार आंदोलनों में प्रमुख था। सही उत्तर होगा विधवा पुनर्विवाह। ईश्वर चंद्र विद्यासागर विधवा पुनर्विवाह के पक्ष में आंदोलन चलाए थे अठारह सौ छप्पन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय पुनर्जागरण का प्रथम नेता किसे माना जाता है? सही उत्तर राजा राम मोहन राय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1817 में कलकत्ता में प्रसिद्ध हिंदू कॉलेज की स्थापना किसने की थी? सही उत्तर होगा डेविड हेयर ने। डेविड हेयर ने 1870 में प्रसिद्ध हिंदू कॉलेज की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के किस समाज सुधारक को लोकहितवादी के उपनाम से जाना जाता है? लोकहितवादी के उपनाम से जाना जाता है गोपाल हरि देशमुख को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्य समाज के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? पहला ऑप्शन है, इसका प्रभाव मुख्यतः पंजाब और पश्चिमी उत्तर प्रदेश में था, सही है। दूसरा ऑप्शन है, इसके अंतर्गत मुख्यतः व्यापारिक जातियां शामिल थीं प्रारंभ में, यह भी सही है। यह शुद्धि आंदोलन से संबंधित है, यह भी सही है। यह हिंदूवाद से प्रेरित है, यह सही है। इसलिए इसका सही उत्तर होगा ई, उपयुक्त में से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दयानंद एंग्लो वैदिक विद्यालय की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? सही उत्तर होगा हंसराज और लाला लाजपत राय। हंसराज और लाला लाजपत राय दयानंद एंग्लो वैदिक विद्यालय की स्थापना से संबंधित है हंसराज और लाला लाजपत राय, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर विलियम जोन्स ने निम्नलिखित में से किसका अंग्रेजी में अनुवाद किया था? सही उत्तर होगा अभिज्ञान शाकुंतलम का। सर विलियम जोन्स ने अभिज्ञान शाकुंतलम नामक नाटक का अंग्रेजी में अनुवाद किया था। इन्होंने एशियाटिक सोसाइटी की भी स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के इतिहास का पहला सुव्यवस्थित इतिहास निम्नलिखित में से किस विद्वान ने तैयार किया था? सही उत्तर होगा Vincent Arthur Smith. Vincent Arthur Smith ने स्मिथ ने अपनी पुस्तक अर्ली हिस्ट्री ऑफ इंडिया में प्राचीन भारत का इतिहास 1904 में तैयार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांग्रेस का महल भर कांग्रेस का महल भरभरा रहा है और भारत में रहते हुए मेरी मुख्य महत्वाकांक्षा यह है कि मैं शांति के साथ इसे मरने में सहयोग दे सकूं। यह कथन किसका है? सही उत्तर होगा लॉर्ड कर्जन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा किस अधिवेशन में सर्वप्रथम स्वशासन या स्वराज की मांग को ब्रिटिश सरकार के सामने रखा गया था? सही उत्तर है कलकत्ता अधिवेशन 1906। कलकत्ता अधिवेशन 1906 जिसकी अध्यक्षता की थी दादा भाई नौरोजी ने। दादा भाई नौरोजी ने कलकत्ता अधिवेशन 1906 की अध्यक्षता की थी। इसी अधिवेशन में अपने अध्यक्षीय भाषण में उन्होंने घोषणा की थी कि भारत के राष्ट्रीय आंदोलन का उद्देश्य ग्रेट ब्रिटेन या उपनिवेशों की तरह का स्वशासन या स्वराज्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस आंदोलन के दौरान प्रथम बार वंदे मातरम का व्यापक स्तर पर प्रयोग किया गया था? सही उत्तर होगा स्वदेशी आंदोलन। स्वदेशी आंदोलन बंगाल विभाजन 1905 के बाद प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसको सामान्यतः पंजाब केसरी कहा जाता है? पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है लाला लाजपत राय को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिनव भारत नाम से क्रांतिकारियों के एक गुप्त संगठन का निर्माण किसके द्वारा किया गया था? सही उत्तर होगा विनायक दामोदर सावरकर। विनायक दामोदर सावरकर ने 1904 में एक गुप्त संगठन अभिनव भारत के नाम से क्रांतिकारियों का एक गुप्त संगठन स्थापित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल हिलाल अल हिलाल नामक समाचार पत्र का प्रकाशन किसने किया था? सही उत्तर होगा मौलाना अबुल कलाम आजाद ने। मौलाना अबुल कलाम आजाद ने अल हिलाल नामक समाचार पत्र का प्रकाशन किया था। यही मौलाना अबुल कलाम आजाद स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री बने थे। निम्नलिखित में से किसने अपनी रचनाओं में विभाजन के बारे में नहीं लिखा है? तो इसका सही उत्तर होगा बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने अपनी रचनाओं में विभाजन के बारे में कुछ नहीं लिखा है, क्योंकि विभाजन के पहले ही अठारह सौ चौरानवे में ही इन, इनकी मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आजाद हिंद फौज का गठन किनके विरुद्ध लड़ने के लिए किया गया था? सही उत्तर होगा भारत में ब्रिटिशों के विरुद्ध। भारत में ब्रिटिशों के विरुद्ध लड़ने के लिए आजाद हिंद फौज का गठन किया गया था। 1 सितंबर 1942 को कैप्टन मोहन सिंह ने आजाद हिंद फौज की पहली डिवीजन का गठन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाकिस्तान शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? सही उत्तर होगा चौधरी रहमत अली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलीगढ़ में जामिया मिलिया इस्लामिया, काशी विद्यापीठ, बिहार विद्यापीठ और गुजरात विद्यापीठ की स्थापना किस जन आंदोलन के दौर में हुई थी? सही उत्तर होगा असहयोग आंदोलन। सही उत्तर होगा असहयोग आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वराज पार्टी के संस्थापक थे। स्वराज पार्टी के संस्थापक थे चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू, इसलिए सही उत्तर होगा ई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन संगठनों के द्वारा 1928 में पेश नेहरू रिपोर्ट का विरोध किया गया था? तो 1928 में पेश नेहरू रिपोर्ट का विरोध किया था मुस्लिम लीग ने, हिंदू महासभा ने और सिख लीग ने, अतः इसका सही उत्तर होगा ई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1935 में 1935 के भारत सरकार कानून के अंतर्गत फरवरी 1937 में हुए प्रांतीय चुनाव में कांग्रेस ने कितने प्रांतों में अपनी सरकार बनाई थी? सही उत्तर हो जाएगा डी, नौ प्रांतों में। ग्यारह प्रांतों में सरकार बनी थी। ग्यारह प्रांतों में से सात प्रांतों में कांग्रेस पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाई थी और दो प्रांतों में गठबंधन की सरकार बनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान किन जगहों पर समानांतर सरकार की स्थापना हुई थी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान संयुक्त प्रांत बिहार, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु आदि स्थानों पर समानांतर सरकार की स्थापना हुई थी। इसमें उत्तर प्रदेश के बलिया जिला में, बंगाल के मिदनापुर जिला में और बंबई के सतारा जिला में, सतारा में, बलिया में और मिदनापुर में समानांतर सरकार की स्थापना हुई थी, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री निम्नलिखित में से कौन था? सही उत्तर होगा क्लीमेंट एटली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेहरू रिपोर्ट तैयार करने वाली कमेटी के सदस्यों में शामिल थे। नेहरू रिपोर्ट तैयार करने वाली कमेटी के सदस्यों में शामिल थे सुभाष चंद्र बोस, तेज प्रताप सप्रू, अली इमाम, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ई। इंडियन रिपब्लिक आर्मी के संस्थापक थे सूर्य सेन। सेन इन्होंने चटगांव शस्त्रागार हमले का नेतृत्व किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी ने अपनी रणनीति सविनय अवज्ञा का प्रयोग, गांधी जी ने अपनी रणनीति सविनय अवज्ञा का प्रयोग किया था चंपारण आंदोलन में। चंपारण आंदोलन में पहली बार सविनय अवज्ञा का प्रयोग किया था। अहमदाबाद मिल अहमदाबाद मिल हड़ताल में सर्वप्रथम भूख हड़ताल का प्रयोग किया था और खेड़ा आंदोलन में सबसे पहले असहयोग की रणनीति का प्रयोग किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन काकोरी षड्यंत्र का हिस्सा था? सही उत्तर हो जाएगा ई, क्योंकि काकोरी षड्यंत्र में शामिल लोगों में थे राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खां, राजेंद्र लाहिड़ी, चंद्रशेखर आजाद, रोशन सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत विभाजन के समय निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष हो अध्यक्ष था? सही उत्तर जेबी कृपलानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी घटना सबसे पहले घटित? पहला है Hindustan Republican Association Army. Hindustan Republican Association Army की स्थापना हुई थी 1924 में। सूर्य सेन और उनके सहयोगियों द्वारा चटगांव शस्त्रागार पर छापा मारा गया था 1930 में। उसके बाद क्रांतिकारियों द्वारा सैंडर्स की हत्या, क्रांतिकारियों द्वारा सैंडर्स की हत्या कर दी गई थी 1928 में और ब्रिटिश ब्रिटिश सरकार द्वारा भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी दे दी गई थी 23 मार्च 1931 को। क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी घटना सबसे पहले घटित हुई थी? तो सबसे पहले घटित हुई थी हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना 1924 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भगत सिंह के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? सही उत्तर हो जाएगा सांप्रदायिकता को लेकर वे तटस्थ थे। ये ऑप्शन गलत है क्योंकि भगत सिंह सांप्रदायिकता के विरोधी थे। बाकी ये तीनों ऑप्शन सही हैं। उन्होंने समाजवाद को महत्व दिया था, सही है। उन्होंने धर्म दर्शन की आलोचना की थी, सही है। ये क्रांतिकारी विचारधारा से जुड़े हुए थे, ये भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में रेलवे लाइन का विकास किस गवर्नर जनरल के काल में हुआ था? सही उत्तर हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वप्रथम हाईकोर्ट की स्थापना किन जगहों पर की गई थी? सही उत्तर होगा कलकत्ता, बंबई और मद्रास, इसलिए सही उत्तर ई हो जाएगा। अठारह में अठारह सौ पैंसठ में कलकत्ता, मद्रास और बंबई में उच्च न्यायालय स्थापित किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में स्थानीय स्वशासन का आरंभ किस वायसराय के काल में हुआ था? सही उत्तर हो जाएगा लॉर्ड रिपन के समय में अठारह में स्थानीय स्वशासन का प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके काल में अंग्रेजी भारतीय प्रशासन की सहकारी भाषा बन गई थी? सही उत्तर है Lord William Bentinck. Next question है, भारत में जिस समय रॉलेट एक्ट लागू किया गया उस समय वहां का वायसराय कौन था? सही उत्तर होगा लॉर्ड चेम्सफोर्ड। लॉर्ड चेम्सफोर्ड जब रॉलेट एक्ट लागू किया गया था उस समय भारत का वायसराय था लॉर्ड चेम्सफोर्ड। रॉलेट एक्ट को बिना वकील, बिना दलील तथा बिना अपील का कानून कहा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत शासन अधिनियम 1935 के द्वारा स्थापित संघ में अवशिष्ट शक्तियां किसे दी गई थी? सही उत्तर होगा गवर्नर जनरल को। अभी वर्तमान में अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड के प्रस्ताव किससे संबंधित थे? सही उत्तर हो जाएगा संवैधानिक सुधार से।
मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट उन्नीस सौ उन्नीस, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट उन्नीस सौ उन्नीस के भारत शासन अधिनियम का आधार बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस एक्ट के तहत भारतीय व्यापार पर ईस्ट इंडिया कंपनी का एकाधिकार समाप्त कर सभी ब्रिटिश नागरिकों को भारत के साथ व्यापार करने की छूट दे दी गई थी? सही उत्तर हो जाएगा 1813 के चार्टर एक्ट के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सचिव का पद निम्नलिखित में से किसके द्वारा बनाया गया था? अठारह का भारत शासन अधिनियम, अठारह का भारत शासन अधिनियम के द्वारा भारत सचिव का पद सृजित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल के नवाबों का सही कालानुक्रम निम्नलिखित में से कौन सा है? सही उत्तर होगा बी, सबसे पहले मुर्शिद कुली खां, उसके बाद सुजाउद्दीन, उसके बाद अलीवर्दी खां और अंत में सिराजुद्दौला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी ने भारत में अपना कारखाना सबसे पहले कहाँ स्थापित किया था? सही उत्तर हो जाएगा सूरत में, सूरत में सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारहवीं शताब्दी के मध्य इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा बंगाल के निर्यातित प्रमुख पण्य पदार्थ क्या थे? तो प्रमुख निर्यातित पण्य पदार्थ थे कपास, रेशम, सोरा, अफीम, नील इत्यादि। इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ई, उपरोक्त में से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा अंग्रेज अधिकारी अठारह सोलह सौ पैंसठ में जहांगीर से मिलकर मुगल साम्राज्य के सभी भागों में व्यापार करने और फैक्ट्री खोलने का अधिकार देने वाला एक शाही फरमान जारी करने में सफल रहा? सही उत्तर हो जाएगा B, sir Thomas Roe. Next question है, राज्य अपहरण नीति एक ऐसी नीति थी जिसका उद्देश्य था अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी की राज्य क्षेत्रीय सीमाओं को बढ़ाना। लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को लॉर्ड वेलेजली की सहायक संधि को सबसे पहले किस शासक ने स्वीकार किया था? सही उत्तर होगा हैदराबाद के निजाम ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोलिको कोलिको निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? सही उत्तर हो जाएगा भारत से यूरोप को निर्यात कपड़ा। भारत से यूरोप को निर्यात होने वाले कपड़ा को कोलिको कहा जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीसवीं बीसवीं सदी में भारत के एकीकरण में किन कारकों का योगदान रहा? तो उन्नीसवीं बीसवीं सदी में भारत के एकीकरण में रेलवे, तार, डाक व्यवस्था, इन तीनों का योगदान रहा था, इसलिए इसका सही उत्तर हो जाएगा ई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का तत्कालिक कारण क्या था? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का तत्कालिक कारण इनमें से था धार्मिक धार्मिक कारण, क्योंकि मान्यता थी कि एनफील्ड राइफल में गाय व सुअर की चर्बी का प्रयोग किया गया है, इसलिए हिंदू और मुस्लिम दोनों भड़क उठे थे और अठारह का यह तत्कालिक कारण बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देवेंद्र नाथ ठाकुर द्वारा किस संगठन की स्थापना की गई थी? सही उत्तर हो सही उत्तर होगा तत्वबोधिनी सभा की। देवेंद्र नाथ ठाकुर द्वारा अठारह में तत्वबोधिनी सभा की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अखिल भारतीय अनुसूचित जाति महासंघ की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? सही उत्तर भीमराव अंबेडकर द्वारा। भीमराव अंबेडकर द्वारा अखिल भारतीय अनुसूचित जाति महासंघ की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉर्ड वेलेजली ने 1800 में कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज किस उद्देश्य के लिए खोला था? सही उत्तर हो जाएगा सिविल सेवा के युवाओं के लिए प्रशिक्षण के लिए। सिविल सेवाओं के युवाओं के लिए प्रशिक्षण के लिए फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की गई थी लॉर्ड वेलेजली द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी द्वारा 1940 में प्रारंभ किए गए व्यक्तिगत सत्याग्रह की प्रथम महिला सत्याग्रही कौन थी? सही उत्तर हो जाएगा, इसका सही उत्तर हो जाएगा सरोजनी नायडू। व्यक्तिगत सत्याग्रह, गांधी जी द्वारा प्रारंभ की गए व्यक्तिगत सत्याग्रह सत्याग्रह की प्रथम महिला सत्याग्रही थी और संपूर्ण रूप से देखा जाए तो चौथी सत्याग्रही थी। पहला सत्याग्रही विनोबा भावे, द्वितीय सत्याग्रही जवाहरलाल नेहरू, तृतीय सत्याग्रही ब्रह्मदत्त और चौथा सत्याग्रही सरोजनी नायडू थी। पांचवें सत्याग्रही मजहरुल हक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम किस मुगल सम्राट ने ब्रिटिश के विरुद्ध संघर्ष किया था? सही उत्तर हो जाएगा औरंगजेब ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्कन दक्कन दंगा आयोग का संबंध किससे है? दक्कन दंगा आयोग का संबंध है किसानों की ऋणग्रस्तता से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह के नील विद्रोह के बारे में कौन सा कथन सही है? सही उत्तर होगा बंगाल के बुद्धिजीवियों ने इसे बढ़ावा दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रांतों में उत्तरदायी शासन की स्थापना के लिए द्वैत शासन की शुरुआत हुई थी, कब हुई थी? सही उत्तर हो जाएगा 1919 के भारत शासन अधिनियम द्वारा प्रांतों में द्वैत शासन की शुरुआत हुई थी और 1935 के शासन अधिनियम द्वारा प्रांतों से द्वैत शासन हटाकर केंद्र में लागू कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार ने 1833 में किसकी अध्यक्षता में भारतीय कानूनों को संहिताबद्ध करने के लिए एक विधि आयोग का गठन किया था? सही उत्तर हो जाएगा मैकाले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? पहला ऑप्शन है लॉर्ड नॉर्थब्रुक, कूका आंदोलन। नॉर्थब्रुक के समय कूका आंदोलन हुआ था, सही है। लॉर्ड मिंटो के समय मुस्लिम लीग का गठन हुआ था, यह भी सही है। लॉर्ड हार्डिंग के समय नल बर, नल नर बलि प्रथा पर प्रतिबंध लग गया था, ये भी सही है। चौथा है लॉर्ड हेस्टिंग, बैरकपुर का सैनिक विद्रोह। लॉर्ड हेस्टिंग के समय बैरकपुर का सैनिक विद्रोह नहीं हुआ था, बल्कि बैरकपुर में सैनिक विद्रोह हुआ था लॉर्ड एमहर्स्ट के समय में। बैरकपुर में जो सैनिक विद्रोह हुआ था वह हुआ था लॉर्ड एमहर्स्ट के समय में, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में नागरिक सेवा का जन्मदाता किसे माना जाता है? सही उत्तर है लॉर्ड कॉर्नवालिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय इतिहास के संबंध में डिक्की वर्ल्ड प्लान संबंधित है। डिक्की वर्ल्ड प्लान प्लान संबंधित है भारत विभाजन से। माउंटबेटन की तीन जून की योजना, इसे डिक्की वर्ल्ड प्लान या विभाजन योजना भी कहा जाता है। माउंटबेटन भारत की भारत के आखिरी वायसराय थे और यह विंस्टन चर्चिल के चहेते थे, लेकिन भारत पाकिस्तान जिस तरह से आज़ाद हुए इनको लेकर चर्चिल ने इनसे कभी बात नहीं की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने खिलाफत आंदोलन के संबंध में कहा था कि हिंदुओं और मुसलमानों में एकता स्थापित करने का ऐसा अवसर अगले सौ वर्षों तक नहीं मिलेगा? सही उत्तर हो जाएगा महात्मा गांधी। सही उत्तर हो जाएगा महात्मा गांधी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग द्वारा एक प्रस्ताव पारित कर पृथक मुस्लिम राष्ट्र की मांग की गई थी। सही उत्तर हो जाएगा 1940 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सारे जहां से अच्छा हिंदोस्तां हमारा के लेखक मोहम्मद इकबाल ने मुस्लिम लीग के किस अधिवेशन में उत्तर पश्चिमी भारतीय मुस्लिम राज्य के निर्माण पर बल दिया था? सही उत्तर हो जाएगा 1930 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसने अप्रैल 1930 में नमक कानून तोड़ने के लिए तंजौर तट पर एक अभियान संगठित किया था? सही उत्तर है सी राजगोपालाचारी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1942 में प्रति सरकार का आरंभ हुआ था। 1942 में प्रति सरकार का आरंभ हुआ था। सही उत्तर डी महाराष्ट्र के सतारा में। प्रति सरकार मतलब कि समानांतर सरकार का आरंभ हुआ था। तब समानांतर सरकार महाराष्ट्र के सतारा में, उत्तर प्रदेश के बलिया में, बंगाल के तमलुक में और उड़ीसा के तलचर आदि में, ये 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के समय में ऐसा हुआ था। चौरा चौरी की घटना किसके स्थगन से संबंधित है? सही उत्तर हो जाएगा असहयोग आंदोलन से। पाँच फरवरी पाँच फरवरी 1922 को उत्तर प्रदेश के चौरा चौरी नामक स्थान पर प्रदर्शनकारियों ने कुछ पुलिस बलों को जिंदा जला दिया था, जिसके बाद से गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुभाष चंद्र बोस ने निम्नलिखित में से किस देश में आजाद हिंद रेडियो शुरू की थी? सही उत्तर हो जाएगा जर्मनी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन का संस्थापक था? सही उत्तर भगत सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खिलाफत आंदोलन क्यों शुरू हुआ था? तो सही उत्तर होगा खलीफा की प्रभुता को संरक्षित करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी का चंपारण सत्याग्रह किन समस्याओं के समाधान से संबंधित था? सही उत्तर हो जाएगा बिहार के नील उत्पादक किसानों से संबंधित। बिहार में 1917 में गांधी जी ने नील किसानों के समर्थन में अंग्रेजों के विरुद्ध में आंदोलन किया था, जिसे चंपारण सत्याग्रह नाम दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? सही उत्तर हो जाएगा मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में हुई थी, आगा खां और सलीमुल्ला खां के नेतृत्व। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विभाजन विरोधी आंदोलन स्वदेशी आंदोलन के दौरान किसने राजनीतिक स्वतंत्रता किसी राष्ट्र की प्राणवायु है का नारा दिया था? अरविंद घोष ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दीनबंधु मिल दीनबंधु मित्र के नील दर्पण का अंग्रेजी में अनुवाद किसके द्वारा किया गया था? सही उत्तर हो जाएगा माइकल मधुसूदन दत्त द्वारा। माइकल मधुसूदन दत्त द्वारा दीनबंधु मित्र का बंगाली नाटक नील दर्पण का अंग्रेजी में अनुवाद किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस आंदोलन के कारण भारतीय कांग्रेस का विभाजन हुआ, जिसके फलस्वरूप नरम दल और गरम दल का उद्भव हुआ? सही उत्तर हो जाएगा स्वदेशी आंदोलन। बंगाल विभाजन के विरोध में प्रारंभ हुआ था स्वदेशी आंदोलन। इस स्वदेशी आंदोलन से उत्पन्न परिस्थितियों की वजह से कांग्रेस के अंदर दो गुट का जन्म हुआ, नरम दल और गरम दल, जिसके फलस्वरूप 1907 में 1907 में सूरत अधिवेशन के समय में कांग्रेस दो भागों में विभाजित हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक शिक्षा को अनिवार्य बनाने का प्रस्ताव इंपीरियल काउंसिल में सर्वप्रथम किस व्यक्ति निम्नलिखित में से किसके द्वारा रखा गया? सही उत्तर हो जाएगा गोपाल कृष्ण गोखले द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औपनिवेशिक काल में अधोगामी निस्यंदन सिद्धांत का संबंध किससे है? सही उत्तर होगा शिक्षा से संबंधित है। औपनिवेशिक काल में शिक्षा पर खर्च की कमी को पूरा करने के लिए ब्रिटिश अधिकारियों ने तथाकथित अधोगामी निस्पंदन सिद्धांत या नीचे की ओर छनकन जाने की पद्धति वाले सिद्धांत का सहारा लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री नारायण गुरु ने जाति प्रथा के खिलाफ जीवन भर अपना संघर्ष भारत के किस क्षेत्र में चलाया? सही उत्तर है केरल के क्षेत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वप्रथम किसने निचली जातियों की लड़कियों के लिए स्कूल खोले थे? सही उत्तर हो जाएगा ज्योतिबा फूले ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रहनुमाई मजदायसन। रहनुमाई मजदायसन सभा का संबंध किस धर्म में सुधार से संबंधित है? सही उत्तर होगा फार, पारसी धर्म में सुधार से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में सिंगफो विद्रोह हुआ था? सही उत्तर हो जाएगा असम में। असम के सिंगफो विद्रोह का कारण इस क्षेत्र में अंग्रेजों द्वारा आधिपत्य स्थापित करने का प्रयास था। अंततः इस विद्रोह को अंग्रेजों द्वारा कुचल दिया गया। धन्यवाद।